सस्ता जुगाड़। यदि आप क्राफ्ट के शौकीन हैं तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही उपयोगी सिद्ध होगी। तो चलिए वीडियो में चलते हैं। हेलो फ्रेंड, नमस्कार। मेरे इस चैनल में आप सबों का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग वेस्ट सामान से इस तरह के डेकोरेटिव आइटम बनाएँगे। ये जो बना, मैंने बनाया है, ये गोटा पट्टी का मोती है। देखिए, ये गोटा पट्टी का मोती है, ये छोटा मोती है, ये बड़ा मोती है। और ये जो है, ये हमने बिस्किट के पेपर से बनाया है। बिस्किट के अंदर जो सिल्वर कलर का पेपर होता है उसी से मैंने बनाया है। तो चलिए देखते हैं कि इसको कैसे बनाया जाता है। सबसे पहले हम लोग फेक मिरर बनाना सीखते हैं। तो फेक मिरर बनाने के लिए मैंने यहाँ पर क्या लिया है, इस तरह के सिल्वर पेपर। ये पेपर जो है वो चाय पत्ती के पैकेट में आता है या नहीं तो बिस्किट के पैकेट में से आप निकाल सकते हैं। तो सबसे पहले इस तरह के पैकेट से इस तरह के सिल्वर पेपर को निकाल ले और उसे किसी भी गत्ते में या मोटे पेपर में इस तरह चिपका ले। देखिए, मैंने पहले से ही इसे चिपका कर रख दिया है। अब हमें कुछ करना नहीं है, बस इसे कैंची की सहायता से काट लेना है। तो कैंची की सहायता से काटेंगे, कैसा काटेंगे, इस तरह इसे काट लेंगे। देखिए, ये मैंने काट लिया। अब फिर इसे यहां से काटेंगे, इस तरह चौकोन चौकोन बराबर से नाप कर काट लेंगे। अब जब ये कट जाएगा तब हमें क्या करना है, इसे दोनों को आपस में इस तरह चिपकाएं। देखिए, इस तरह चिपकाएं। तो ऐसा करने से यह क्या हो जाएगा कि डायमंड शेप बन जाएगा। और चिपकाने के पहले इसके अंदर कोई भी डोरी डाल दे तो आपका यह बन जाएगा, मिरर की तरह यह लगने लगेगा। तो इसका उपयोग मैं आपको बाद में दिखाती हूँ कि मैंने इसका उपयोग किस तरह किया है। अब दूसरा आइटम हम लोग बनाते हैं वो गोटा पट्टी का। गोटा पट्टी का मोती बनाते हैं। जब भी आप क्राफ्ट करते हैं तो मोती घट जाता है। मोती घट जाने से तुरंत हमें मोती का बंदोबस्त नहीं हो पाता है। वैसी स्थिति में हम क्या करें, एक मोती ले लें, इस तरह के मोती ले लें और गोटा पट्टी ले लें। गोटा पट्टी देखिए इस तरह के चौड़े भी होते हैं और पतले भी होते हैं, लेकिन मैं यहाँ पतले गोटा पट्टी का यूज करूंगी। तो ये जो मोती जो है इसमें छेद जो है वो बड़ा होना चाहिए। तो चलिए देखते हैं कैसे बनाया जाता है। गोटा पट्टी मोती बनाने के लिए एक मोती ले ले जिसका छेद इस तरह बड़ा होना चाहिए। अब गोटा पट्टी को एक सुई में डाल ले। यहाँ पर मैंने पतला गोटा पट्टी का यूज किया है। अब इस सुई को इस मोती से इस तरह घुसाएं और इसे लपेटना शुरू करें। ये देखिए, मैंने इसे लपेट दिया है। इसे इस तरह चिपका लेंगे। उसके बाद इसके ऊपर इसे इस तरह लपेटेंगे। फिर दोबारा इस छेद से घुसाएंगे।
और फिर से इसे कवर करते हुए इस तरह लाएँगे। तो इसे तब तक हम करेंगे जब तक कि यह मोती इस गोटे से ढकना जाए। देखिए फ्रेंड, हमारा गोल्डन गोटा मोती बनकर तैयार है। इसे शुरू में और लास्ट में आप स्ट्रोंग गम की सहायता से गोटा पट्टी को चिपका दे तो आपका यह बहुत ही खूबसूरत सा Beads बनकर तैयार हो जाएगा। अगर आपके पास मोती नहीं है जिसमें लपेट हम मैंने लपेटा है तो इसका दूसरा भी एक उपाय है। चलिए मैं बनाती बताती हूँ कि कैसे उसे बनाया जाता है। देखिए फ्रेंड, अगर आपके पास मोती नहीं हो तो इस तरह के आप Aluminium फॉइल ले लें और उसे इस तरह मोड़ लें और फिर से इसे दोबारा इस तरह इस तरह मोड़ लें। दोबारा इस तरह मोड़ने के बाद एक पेंसिल ले लें, एक पेंसिल ले लें या छोटा सा रोड ले लें। रोड में इसे हमें लपेटना है। तो यहाँ पर मैंने ब्रश को लिया है। अब इसे हमें क्या करना है, इसके ऊपर टाइट से लपेटना है। देखिए इस तरह हमें इसे लपेटना है। और उसके बाद इसे धीरे से गोल घुमाते हुए इसे पूरे Aluminium फॉइल को इसमें लपेट देना है। आप जितना बड़ा बनाना चाहेंगे उतना लंबा आप इसमें लपेटें। यदि आप छोटा बनाएँ तो छोटा ही इसे लपेटें। इतना लपेटने के बाद इसे हम मोती का शेप देंगे। ये मैं बड़ा बना रही हूँ। अब इसे हम मोती का शेप देंगे। तो कैसे शेप देंगे, इसे इस तरह प्रेस करेंगे। प्रेस करने से यह दबता जाएगा। इतना सारा करने के बाद देखिए दबाकर इसे हम मोती का शेप देंगे इस तरह। अब एक दूसरा Aluminium फॉइल ले लें और उसे इसमें इस तरह फिर से दोबारा टाइटली लपेट लें। अब इसके दोनों किनारों को इस तरह दबाएँ, धीरे धीरे इस तरह दबाएँ। देखिए फ्रेंड, बिन मोती का मोती बनाने के लिए हमें मेहनत तो करना पड़ेगा। इसे थोड़ा ज़्यादा ही प्रेस करते हुए इसको शेप में लाना है। शेप में जब यह बन जाए तब इसे धीरे से इसे रॉड से इसे निकाल लें। ये देखिए हमारा मोती बन चुका है। अब हमें क्या करना है, इसे गोटा पट्टी से लपेटना है। तो देखिए मैंने सुई में गोटा पट्टी को डाल दिया है और यह पहले वाले से चौड़ा गोटा पट्टी है। देखिए क्योंकि ये बड़ा मोती है इसलिए मैं इसे चौड़े गोटा पट्टी का यूज कर रही हूँ। तो बस गम की सहायता से इसे चिपका ले, उसके बाद इसे फिलअप करें।
सुई से इसके अंदर डालें और इस मोती को लपेट लें। देखिए फ्रेंड, हमारा बड़ा मोती बनकर तैयार हो गया है। देखिए, मैंने एक पहले से ही बनाकर रखा है, ये हुआ दूसरा। तो आप जिस साइज के बनाना चाहिए उस साइज के आप बना सकते हैं और अपने आवश्यकता को पूरी कर सकते हैं। देखिए, और ये रहा इस तरह के फेक मिरर। तो चलिए अब इसका उपयोग मैं किस तरह कर रही हूँ वो आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड, गोल्ड मिरर, गोल्ड मोती और फेक मिरर का इस्तेमाल मैंने किस तरह किया है देखिए। पिछले वीडियो में मैंने ये कमल का फूल बनाया था, तो मैंने दो कमल के फूलों को जोड़ने में भी इसका उपयोग किया है। तो मैं ये बताना चाह रही हूँ कि आप लोग इस तरह के गोटा पट्टी वाले मोती का और इस तरह के फेक मिरर का इस्तेमाल आप लोग किस तरह कर सकते हैं। इसके अलावा चलिए मैं दूसरा भी दिखाती हूँ एक। देखिए फ्रेम, स्ट्रॉ से मैंने फेक कर्टन बनाया था। इस कर्टन में भी मैंने इस तरह के मिरर का, जो फेक मिरर है, इसका इस्तेमाल किया है। देखिए आप लोग देख सकते हैं कि ये कितना सुंदर लग रहा है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, यदि आपको मेरा या गोटा पट्टी मोती और फेक मिरर का वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।